हेलो फ्रेंट्स एंड वेलकम टू वी आर क्लासेस पेपर सेवन जी एस पाइफ के इस सीरीज में आज हम बात करेंगे ब्रिक्स की बहुत इंपॉर्टेंट और्गनाजेशन है बहुत इंपॉर्टेंट एक संगठन है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो सी फ्रेंट्स ब्रिक्स जो है वह पाच शब्दों से मिल करके बना हुआ है बी आर आई सी और एस इसमें एक एक शब्द एक एक देश को दिखाते हैं बी से ब्राजिल आर से होता है रशिया आई से होता है इंडिया सी से होता है चाइना और एस से होता है साउथ आफ्रिका यदि आप गौर से देखें तो ये अलग-अलग कंटिनेंट्स के बात करते हैं ये ब्राजिल जो है वो साउथ अमेरिकन कंटिनेंट में है रशिया ज तो इस तरह से हम देखते हैं कि इंटर कंटिनेंटल एक ग्रूप बना हुआ है अंतर महादुपी यह ग्रूप है बहुत इंपॉर्टेंट ग्रूप है क्योंकि यह वर्ड के बहुत ही लार्जेस्ट बोल सकते हैं एक ऐसे पॉपूलेशन को कवर करता है जो कि विश्व की जन प्रतीशर्थ यहां दिखेगा क्योंकि इंडिया और चाइना दोनों ही इस ग्रूप में शामिल है प्लस रश्या थिक तो इस तरह से हम देखते हैं कि ब्रिक्स जो है वो अपने इंपॉर्मेशन जो है वो और भी बढ़ा देता है थिक फिर हम बात करेंगे इसके फॉर्मे 6 में कुछ मेंबर्स मिले आपको बहुत सारा नाम याद रखने के आशकता नहीं है लेकिन जो फर्स्ट इसकी मीटिंग हुई या बोल सकते हैं कि जो इसका एक्चॉल फॉर्मेशन डेट अगर आप बोले या इयर बोले तो एक्चॉल फॉर्मेशन वाजिन 2009 2009 में या मूर् वह है शंगाई में शंगाई आप सभी को पता है बहुत ही फेमस सिटी है कहां की चाइना की ठीक तो चाइना में है अब इसके उद्देश्यों की बात करें अब्जेक्टिव क्या क्या है तो यह जिन उद्देश्यों को लेकर बनाया गया वह थे सबसे पहला जो अब्जेक्टिव में हम देखेंगे कि to provide financial assistance वित्ती सहयता ठीक है financial assistance यह सारा चीज जो है या जो सदस्य देश है उनके ही बात कर रहा है ठीक है थार्ड है आपका support various projects विभिन परियोजनाओं में सहयता करना और चौथा जो अब्जेक्टिव है वह है infrastructure development ठीक है infrastructure जो ढढ़ा सारी चीज है इसमें infrastructure के अलावा roads है developments का जो projects है उन सब में क्या करना provide help ठीक है help provide कराना तो यह जो है यह इसके मुख्य उद्देश है आप बोल सकते है ब्रिक्स को बनने के पीछे ठीक फिर हम बात करेंगे कि ब्रिक्स का जो financial architecture है वो कैसा है वित्ती जो उसकी structure है वो क्या ह तो आपको यहाँ यदी question है कि financial structure को बटाइए ब्रिक्स के वित्ती धाचा कैसा है ब्रिक्स का तो आपको यहाँ दो नाम लिखने पड़ेंगे पहला जो नाम है वो है new development bank ठीक है new development bank ndb भी से कहा जाता है ठीक या फिर इसे bricks development bank भी कहा जाता है bdb ठीक है तो दोनों नाम से आपको याद रखना है इनके बारे में मैं detail अभी आओंगा उसके पहले दूसरा नाम भी हम देख लेते हैं जो दूसरा नाम है वह है the contingent reserve arrangement contingent reserve arrangement ठीक है contingent का मतलब होता है अकस्मिक reserve का मतलब होता है आरक्षित और arrangement का मतलब होता है उसको लान ठीक है arrange करना ठीक आप सभी सम समस्ते होंगे इसको CRA के नाम से जाना जाता है तो अगर हम financial structure की बात करें BRICS के तो NDB आपको दिखेगा अब ये new development bank और CRA है क्या तो 2014 में एक conference हुई थी या summit हुई थी वैसे तो हर साल meeting होती है BRICS देशों की और BRICS में जो भी members हैं उनकी बट 2014 में एक conference summit हुई कहां हुई Fort laser, Fort laser summit हुई ठीक है ब्राजील में है ये और Fort laser summit में एक resolution पास किया गया कि हमें एक bank का development करना है जिसे NDB के नाम से जाना जाएगा और एक CRA बनाना है जिसे contingency reserve arrangement बनाना है for the BRICS association ठीक है तो उसी के अधार पर new development bank को बनाया गया 2014 में या घोशना हुई ये sign किया गया और 2015 से ये bank आपका active है ठीक है मुख्य रूप से या बोल सकते हैं कि प्रारंभिक रूप से किसके लिए देता है तो infrastructure project ठीक है जो धाचागत हमारी परियोजनाय है उन पर ये क्या देता है उन पर ये उधार lending का काम करता है new development bank ठीक अब CR-A क्या कराता है तो CR-A एक framework है किसके लिए कि protection against global liquidity pressure जो वैश्विक तरलता दबाव है ठीक है अब ये वैश्विक तरलता दबाव क्या है ये तो बहुत ज़्यादा heavy हो गया economics का हमारा ये wording हो गया इसको मैं आसान भासा में समझाता हूँ कि जो currency की convertibility है आप सभी को पता है कि US dollars में जो है व developing stage पर है उनकी currency की value क्या हो जाएगी उनकी currency की value low हो जाएगी as compared to the developed nations तो उनके बीच यदि कोई ऐसा liquidity का pressure आता है तो वहाँ पर ये CRA जो है वो अपना काम या अपना जो role है वो अदा करता है ठीक इसमें बहुत ज़्यादा आपको सोचने के ज़रती CRA अगर आएगा तो आप first summit होता है 2009 में जैसा मैंने आपको बताया और ये host करता है Russia ठीक है ये पाँच देश है ये पाँच देश में ही ये summit होते हैं पहली चीस तो आपको ये याद रखना है बाहर कहीं जाना नहीं है ठीक और जो बारवी summit हुई जो हुई पिछले साल 2020 में यह क्योंकि Corona pandemic के कारण इसे बढ़ाया गया था इसको क्या किया गया था इसको आगे बढ़ा दिया गया था November में हुआ ये virtual summit हुआ लेकिन again by the Russia hosted by the Russia अब जो 13 summit होने वाला है वो important हो जाता है 2021 में इस वर्ष जो होने वाला है क्योंकि इसकी जो hosting करेगा वो हमारा प्यारा भारत देश करेगा तो इस जब होगी तब आप update कर लिजेगा यदि mains के पहले होती है तो आप केवल 2021 लिख दीजे ठीक तो ब्रिक्स के जो lecture था उसमें इतना ही आपको जानना है यदि आपको और भी जानना है तो आप comment section में जरूर लिखे कि आपको और क्या जानकारी चाहिए तो ऐसे ही videos आपके लि आपके लिखे कर दो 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 आपके लिखे कर दो